सब्सकार सिटी लाइट में आप सभी का स्वागत है और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे रायपूर से जहाँ जेल रोड गोली कांड मामले में पुलिस ने मुख के आरोपी को गिरफतार कर लिया है आरोपी शेक साहनवाज और शारुग गिरफतार किये गए हैं आरोपी उन्हें सेंट्रल जेल के बाहर शेक साहिल नाम युवक को गोली मारी थी पुलिस जल्द करेगी मामले का खुलासा तुमारे साथ इस खबर से जादा जानकारी देने के लिए तैसीन ज्यादी जूड़ चुके हैं तैसीन बताएं अपडेट ने पुरी खबर का जो है जो रिष्टदारों के चुपे वे थे शेहर में चुपे वे थे और इनको गाहिन बांच की तीम ने थोड़ी दिर पहले गफ्तार किया है और अभी थोड़ी दिर में इस बात कर पुरा खुलासा भी करेगी लेकिन इस तरीके से बेख़ौफ जो जेल के बाहर जो अत तो उसके बाद जो है आज इस बात को लेके आई जी राइपुर रही ने भी बड़ी बैठा की जिसमें काफी नाराजगी जाहिर की तरीकी की पुलिसिंग राजदानी में हो रही है उसको लेके काफी नाराजगी जाहिर की है और उसके बाद जो है अभी इसमें करीब दस पर दोड़ानी रंजिश है और इसमें जो नशे का कारोबार है उसको लेके वर्चस की लड़ाई के चलते ये इनमें गैंग बार हुआ है और इसके पहले भी जील के अंदर भी इन लोगों में आपस में विवाद हुआ है जिसकी समय समय पर आईबी सी रोड़ी पोर्ड ने खबर उसको प्रिसारित की है प्रमुकता से उसके बाद जो है अब ये बड़ा कांड हुआ राइपड में की है इसमें आज जब ये मुलाक जीत है अब इंतजार है पुलिस की पीसी का धन्यवाद कोई जानकारी के लिए इदर बलासपुर में एंट्री क्राइम टीम के यार में गांजा तसकरी के बड़े कारोबार का चौकाने वाला खुलासा हुआ है खाकी की यार में जी आर्पी के जिम्मेदार कैसे रैकेट की ओपरेट कर रहे थे देखिए खास रिपोर्ट में और दूसरे प्रदेशों में पहुचाया जाता है तसकरों पर नकेल कस ने आर्पी अप जी आर्पी और लोकल पुलिस स्पेशल टीमों का गठन किया गया है लेकिन यही टीमें अब इस स्पेशल टीम की आड़ में खुद गांजा तसकरी और गांजे के कारोवार का जी आर्पी में भी फ्लाइंग स्कॉट काम कर रहा है उसके ये मेंबर थे इनके इंडिवीजुल जो भी है और ये क्राइम में इनवाल्मेंट है जो भी है वो ये चीज मिली है उसके अंदरगत कारवाई हो रही है तो हर विभागों में हर तरह के लोग होते हैं जहां पर जिनसे कोई गलतियां कोता ही किसी परकार की कोई अनुचित आचरन होता है तो जरूर उन पे जो संबंदिन ते जैंसिया हैं जो उनके विभाग के अधिकारी हैं चाहे कानूनी कारवाई हो ये चाहे विभागे दरसल जबलपूर के दो गांजा तसकर योगेश सुन्धिया और रोही दुवेदी को 20 किलो गांजी के साथ गिरफतार किया गया था पुस्ताच में दोनों गांजा तसकरों का सीधा संपर जियारपी एंटी क्राइम टीम में शामिल आरक्षकों से मिला आरोपी आरक्षक गांजा ले जाने के लिए नीली बत्ती लगी नीजी वहन का भी उप्योग करते अब तक करीब 15 करोड का गांजा जियारपी आरक्षक खपा चुके जिसकी रकम से करोडों की चल अचल संपत्ती बनाई गई जी आरपी ने इसमें रेलो इस्टेसन पर गांजा पकड़ा और उसमें कारवाई की इसके दोरान ही ये इंपुट इंटेलिजेंस इंपुट था कि इसमें कुछ जी आरपी के जो फ्लाइंग स्कॉट के आरक्षक हैं उनका भी इंवाल्मेंट है इसमें हम लोगों को इंटेलिजेंस बढ़ाने की जरूरत है और ना सिर्फ स्टेट में रहके जो हम लोग यहां पे चतिसगर में हम लोग एक साथ समनवे मिलाकर सभी एजेंसिया और सभी पुलीस विभाग काम कर रहे हैं इसके अलावा हम लोगों को अपने पड़सी राजियों से भी समनवे अधिक बढ़ाने की जरूरत है इस खुलासे के बाद कई बड़े सफेद पोश और वर्दी धारियों के भी शामिल होने की पूरी आशंका है जाच में टीम को इंपुट मिले हैं जिसके तार नियाए धानी से लेकर राजधानी रायपूर तक जा सकते हैं फिलाल जाच की फाइल कारवाई के लिए पुलिस हेड़कॉर्टर को सौप दी गई जितेंदर थावाई आई बीसी टर्टिफोर विलास्पॉर इधार गॉलेर में पदस्त एक पुलिस कर्मी और उनका बेटा चोर की हरकत से परिशान है चोर पुलिस कर्मी के बेटे का मुबाइल चुड़ा कर फोटो को वाइरल करने की धमकी दे रहा है आरोपी ने 2 लाग रुपे की ढिमांड की है चोर की धमकियों से पुलिस करमी और उनके बेटी की नीन दोड़ी हुई है आरोपी लगातार अपनी लोकेशन बदल रहा है जिससे पुलिस भी उसे पकड़ नहीं पा रही बता दें कि फर्यादी कुणाल कुछ दिन पहले प्रतियोगी पर इक्षा देने चितौरा रूड पर स्थेथ कॉलिज में कया था जहां से चोर ने उसकी गाड़ी से फोन चुरा लिया था अब वो उसे ब्लैक मिल कर रहा है जाके मॉबाइल पर एक कॉल आया था कॉल करने वाला जो फरोडिस्ट है उसके दोरह बताया था कि आपके बेटे के मॉबाइल में जो फोटू बगर आए उनको हम बाइरल कर देंगे और दो लाख रुपे की माँग के संब्वन में उसके आखर बताया इस संब्वन में जो नंबर से कॉल आया था संब्वन में भी साइबर क्राइम दोरह बेवेजने की जा रही जल्दी जल्दी ट्रेस कर मॉबाइल जब्ट के जाया गा और जो फ्रोडिस्ट है इधर जवलपूर हाई कोट ने मर्दप्रदेश के पुलिस थानों के अंदर निर्माणा धीन मंदिरों पर रोक लगा दी याचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोट ने राज सरकार से पूछा की आखिर किस आदेश के तहट पुलिस थानों की सरकारी जमीन पर मंदिर बनाया जा रहे हैं मामले में मदप्रदेश के मुके सचिव और डीजीपी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है हमारे समवाद दता विजेंदर पांडे ने याचिका करता ओपी यादव के वकील सतीश वर्मा से खास बातचीत की जबलपूर हाई कोट ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए मदप्रदेश के तमाम पुलिस्थानों के भीतर उनके परिसर में शाष की भूमी पर बन रहे मंदिरों के निर्मान पर रोक लगा दी है हाई कोट ने पूछा है कि आखिर किस आदेश के तहत मंदिरों में सरकारी जमीनों पर मंदिर निर्मान किया जा रहा है और इस मामले पर डीजीपी को प्रदेश के मुख्य सच्चिव को नोटिस भी जारी किया है और इस मामले को लेकर एक याचिका दायर की गई थी जिस पर हाई कोट जबलपूर का ये आदेश आया इस वक्त हमारे साथ सतीश वर्मा जी है उनसे हम बातचीत करेंगे इस याचिका में आप लोगों की होर से क्या तठ्ठ पेश किये गए हैं सर याचिका में आज बाईनी में जारी किया है आदेश नहीं आया है इस इस में इस याचिका में ये आरोप है कि पुरी परदेश के अंदर थाने जो नए बनाया जा रहे हैं उन परिसों में मन्दिर और अवे धार्मा नान जा रहे है जो कि मानी सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का घोर उलंगन है और यह जो इनका उलंगन करने वाले हैं वो उन थाने के जो थानेदार है वो स्वयम है और जो पब्लिक सर्वेंट और थाने सास्की कर्मचारी होते हुए भी यह करत कर रहे हैं तो हमने इसमें याचिका में उन उ पुराने स्ट्रक्शस के उपर तो नोटिस जारी किया ही है और साथ में जो अभी निर्माना धीन है वरतमान मेया बनाया जा रहे हैं उन पर भी रोप लगा दिए खासकर जवलपुर के जो चार थाने वी मरतमान में बनाये गए हैं जो जो की विजय नगर सिविल लाइन्स लाडगंज और मदन महल इनमें थानों के निर्मान के दोरानी चार मंदिर बना लिये गए बनते समय ततकालीन जो जवलपुर का लेक्टर थे उनको बताया गया था एसपी को बताया गया था पर उन्होंने किन कारणों से उदासींता दिखाते हुए यह सब परदास्ट किय और निर्मान होने दिये तो हमने उनको भी पार्टी बनाया है और याच का में आरोप है कि उन पर भी एक्शन लिया जाए देखना होगा कि 19 नमबर तक यह जवाब आने के बाद कोट आगे इस मसले पर क्या रुख अपनाता है फिलहाल बड़ी खबर यह है कि जबलपूर ह बागेश्वर धाम के पिटवदीश्वर पंडित धिरिन शास्तरी इन दिनों 36 गड़ के दोरे पर हैं इस दोरान उन्होंने कवरदा और कांकिर में हनुमान जी और धमतरी में माता अंगार मूती की दर्शन किये कुम्ब में गैर उंदों के प्रवेश को लेकर कहा कि मैं सं पंडित शास्तरी ने कहा कि हम बहुत जल्द बस तर्व से धर्मान तर्ण के खिलाफ पद्यातरा करेंगे पेसाब कांड करने वालों के खिलाफ फत्वा जारी नहीं हुआ इस दोहरी मानसिक्ता के खिलाफ हैं बहुत ही जल्दी वस्तर में धर्मान तरण को रोकने के लिए वा सनातन के प्रती लोगों को जागरूप करने के लिए एक जुट करने के लिए हिंदुत को जगाने के लिए हम बहुत ही जल्दी वस्तर में आएंगे जर 36 गड राज उस्तव के शुबारम के लिए मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव राइपुर पहुँचें एयरपूर्ड में डिप्टी सीम अरुण साउफ कैविनेट मंत्री श्याम विहारी जैसवाल प्रदेश अध्यक्षक किरन सिंख देव सहिद बीजेपी के निताओं ने उनका स्वागत किया मीडिया से चर्चा करते हुए सीम डॉक्टर मोहन ने कहा कि 36 गड और मध्यप्रदेश अब भी सगे भाई की तरह हैं यहां आकर मैं अपने आपको धन्य मानता हूँ उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की सरकार में राज्य का विकास रुख गया था लेकिन अब सारे अवरोध दूर हो गए हैं सभी सेक्टर में हमारी सरकार काम कर रही है हातियों की मौत के मामले में सीम ने कहा कि 36 गड़ और मद्यप्रदेश में हातियों ने बसेरा कर लिया है। हातियों के जीवन में अमन चैन रहे और ग्रामिणों के जीवन में भी कोई परिशानी ना हो। इसके लिए चर्चा जारी है। 36 गड़ के राजुत्सव का शुबारम मद्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने किया। पीची सी चीफ दीपक बैज ने तंज कस्ते हुए का कि क्या मोहन यादव कवर्दा के स्वर्गी साध राम यादव के परिजनों से मिलेंगे। क्या जेल में पहुल गांदी कभी किसी पीडित के परिजन से मिले। मंद्री जैस्वाल ने कहा कि दिवेंद्र यादव जैसे व्यक्ति से तो ना मिले तो ही बैतर है। कुछ नाम उन्होंने बताया देवेंद्र यादव जैसे बेक्ति से मिलेंगे ऐसा करके तो क्या उनके नेता जब उनकी सरकार थी तो राहुल गांदी जाते थे तो किसी से मिलते थे क्या। रायपूर दक्षिन विदान सबा में आज सर्व यादव समाज ने दिवाली मिलन समारों का आयोजन किया। इस कारेकरब में मद्द्रदेश के मुख्यमंतरी मोहन यादव, चत्तिसगर के मुख्यमंतरी विश्म देव साय, डिप्टी सीम अरुन सा और सांसथ ब्रिज मोहन अगरवाल ने कहा कि राम का मुस्कुराना कॉंग्रेस को पसंद नहीं। कॉंग्रेसी जब राम के नहीं तो कृष्ण के कहा होंगे वहीं 36 गड़ के मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार शहरी छेतर में पट्टा बाटेगी बीजेपी सांसत ब्रेजमुहन अगरवाल ने कहा कि राइपुर दक्षिन का मैं पर्मनेंट विदायक हूं और सुमिल सोन और सब्सक्राइब करें जया जाते हैं यह केवल वोट के भूके हैं तो जब राम के भी होए तो प्रस्ट के कैसे होंगे जो बावास शहरी छेतर में आवास के पट्टा है उपट्टा लग देहे के काम भी हमारे सरकार करी वह सब तयार है जैसे यह चुनाव होई वह इसे पट्टा दे के काम भी हमारे सरकार करी मैं जीवीत रहू तब तक जक्षिन विधान सभा के सेवा करत रहू मैं पर्मानेंट विधायक हो और अधिक्रित विधायक कोई हो ही तो सुनी सोनी हो ही 36 गर राज की स्थापना को 24 साल पूरे हुने पर 3 दिनों का समारों की शुरुआत हो रही है जिसे लेकर कॉंग्रेस ने तंज कसा कहा कि क्या वहाँ चाकू और तलवार दिखाएंगे कॉंग्रेस क्या रोपर डिप्टी सीया मरून साओं ने पलटवार किया कहा कि कॉंग्रेस ने गोशना पत्र में वादा किया था कि किसानों के 2 साल की बकाया बोनस देगी 5 साल की सरकार चली गई कॉंग्रेस बकाया बोनस नहीं दे सकी साई सरकार ने 12 दिनों के भीतर करोडो रूपे का बकाया बोनस किसानों को दे दिया कॉंग्रेस सरकार धान खरीदी का पैसा तरसा तरसा कर किसानों को देती थी अंतिन किस्त में डाका डालती थी और कटोटी कर देती थी तो आप इटेलियन चस्मा पहने हैं तो मुझे कुछ नहीं कहा है राइपोड जेल रोड गोली कांड मामले में पुलिस खुलासा कर ये चले लाइब चलते हैं और इसके अलावा अन्य चार से पांच मामले हैं साथी सहनवाज के खिलाब भी 307 के अलावा अन्य मामले हैं तो 5 से 6 मामले सभी की खिलाब हैं जिसमें आहत की खिलाब भी इसी प्रकार के मामले थाना टिकरापारा में दर्ज हुए थे और थाने से भी जानकारे ली जा रही है क्योंकि इस सहर के सभी थानों में इनके खिलाब कहीं न कहीं अपराद कायम है। अभी वहां से छूटा है ये लोग भी कुछ दिन पहले ही छूटे हैं इनके खिलाब प्रति बंदहात्मक धाराओं के तहट कारवाही की जा रही थी और लगातार जब भी सक्री हो रहे थे अभी भी पुलिस के टीम इनको खोज रही थी और जब भी ये मिलते हैं सक्री पाय जाते हैं तो इनके खिलाब एदानी कारवाही हो रही है जो भी घटनाय हुई है पुलिस ने तर्थ परता पुरुवा कारवाही करते हुए आरोपियों को पकड़ा है और सभी में आरोपियों को अबराधियों को सलाकों के पीछे वे जाए इनका वक्षा सिर्व दराला नह करना है जान से मारने रहा है तो निश्यत रूप से उसकी जान बचा ली जाए गई इसकी अखमारी थाने में एक बुजूर्ग की अप्याटिया गी थी इदर बांदवगड में दस हातियों की संदिग मौत के मामले में अब सियासत भी गर्मा गई है नितपर्दिपक्ष उमंग सिंगार ने बड़ा बयान देते हुए दावा किया कि बांदवगड नेशनल पार्क के भीतर चलने वाले आलिशान रिसॉर्ट संचालक नहीं चात करें इदर उमंग के बयान पर बीजेबी के पूर विदायक यश्पाल सिंग से सोधिया ने पलटवार करते हुए कहा कि कॉंग्रेस उल जलूल आरोप ना लगाए सरकार इस मामले को लेकर गंबी रहे हर पार पहलू की चांच की जा रही है कि जानकरी मिली कि रिजोर्ट के जो मालिक है इन लोग नहीं चाहते थे कि वहां पर हाती रहे और रही कोदू कुटकी खाने से मोथ होती तो वहां अधिवासियों के गाय बेले बकरी वह भी खाते वह भी बरते सिर्फ हाती क्यों मरें और पिछले चार साल से वह लोग रह तो पारेश विवाग क्या कर रहा था पारेश विवाग दे क्यों नहीं देखा जैसे ही घटना संग्यान में ही है मन्नी मुख्यमंत्र जी ने बहुत गंभीरता के साथ उसको सारे प्रकणों को अपने हाथ में लिया है निलंबन भी हुआ है कहा क्लिन चीट दे रहा है उच पी के प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्मा राश्ट्री संग suffra講र्टर मामंत्री के ल संतोश सहित बड़ी संक्या में बीज्यपी के पता दिकारी और कार्यकरता मौझूद रहे मीडिया से चर्चा में प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि सवभाग है कि राश् और मिस्टर करप्षन नाथ कमलनाथ को जनता नकार चुकी है। अगले चार से पांच महने तक कई परिक्षाओं के इंटर्व्यों का सिलसला चलेगा। सेवन पदों के लिए 1550 से ज्यादा अभियर्तियों इंटर्व्यों देंगे। इसके बाद सहायक प्रध्यापक भरती परिक्षा के 826 पदों के इंटर्व्यों शुरू हो जाएंगे। 36 गर राज की 24 वी वर्षगार्ट पर पांच नुमेंबर से तीन दिवसी राज उच्छाव का आगाज हो गया है। राइपूर के तूथा में भव्यस उधाटन समारो का आयोजन किया गया जिसमें विदान सबाद्यक्ष, डॉक्टर रवन सिंग, मुख्यमंत्री विशुन देवसाय और MP के मुख्यमंत्री डॉक्टर महौन यादव अत्मुख्यादी के रूप में शामिल हुए। दीप का जबलित कर राजुत्सव का शुबारम किया गया, इस दोरान विशुन देवसाय और डॉक्टर महौन यादव देवन अगाड़ा भी बजाया। इस अकसर पर सीएम साय ने 36 गड़ के वी शाहिदों को याद किया और कहा कि भाजपा के 15 साल के कारेकाल में 36 गविकास हुआ है, धान खरीदी और PDS की विवस्ता रवन सिंग के कारेकाल में हुई है, इसके बाद मौजूदा सरकार ने 9 महीने के कारेकाल में ही मोधी की गार अमान कृष्ण की लीला हुई, वहाँ वहाँ धार में को रेटन स्थल बनाया जाएगा। ये सत्य है के 36 गड़ और मद्य प्रदेश दोनों में कोई अंतर नहीं, ऐसे है के दोनों सगे भाई हैं, इसलिए उस भाईचारे को बनाये रखने के लिए इतने संभावना वाले प्रदेश के साथ पुरवर्ती सरकारों ने बहुत छोटे मन से काम किया। और इसी के साथ सिटी लाइट में आज के लिए इतना ही बने रहे हैं, आईबिस 24 के साथ नमस्कार। झाले झाले प्रदेश के साथ नमस्कार।